हेलो दोस्तों, स्वागत करते हैं आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल jacpur पे। आज के इस वीडियो में हम लोग Class 10 ka hindi A का जो है मोस्ट इंपॉर्टेंट सवालों को जो है इसका चैप्टर 1 का लगभग पूरा सवाल को हम लोग क्लियर करने वाले हैं, ठीक है। और चैप्टर 1 के चैप्टर 2 को भी इंक्लूड कर लेंगे। लगभग आज के इस वीडियो में हम 50 सवाल आप लोगों को फास्ट रिवीजन कराने वाले हैं। कोई भी सवाल आपसे पूछा नहीं जाएगा, कोई भी ऑप्शन आपको दिया नहीं जाएगा, डायरेक्ट आंसर दे करके आपको रिवीजन कराएंगे। हो सकता है ये वीडियो जो है आप लोगों के लिए काफ़ी यूज़फुल हो जाए फाइनल एग्जाम को लेकर के, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं। और यदि आप हमारे चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा लीजिए ताकि आने वाली हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन आपके मोबाइल पर जाए। तो देखिए यहाँ पर आप लोगों को पहला सवाल आ चुका है। सबसे पहले सवाल में आपसे कहा जा रहा है कि मूर्ति बनाने का जो काम था, ठीक है, मूर्ति बनाने का जो काम था अवसर जो है वो किसको दिया गया था। तो मूर्ति बनाने का जो अवसर दिया गया था ना, वो दिया गया था स्थानीय कलाकार को। किसको दिया गया था? स्थानीय कलाकार को मूर्ति बनाने का अवसर दिया गया था। नेक्स्ट देखिएगा, मोती लाल जी ने मूर्ति बनाने का कार्य कब पूरा करने का विश्वास दिलाया था? तो महीने भर में कार्य पूरा कराने का विश्वास दिलाया था। अब देखिए, अब मैं पढ़ा रहा हूँ ना, ये जो पीडीएफ आप देख रहे हो ना, ये भाई पेड पीडीएफ है, ठीक है। इसके लिए कोई डिमांड मत करना, ठीक है, क्योंकि भैया इस पीडीएफ को बनवाने के लिए ना बहुत सारे स्टूडेंट ने बहुत सारा पैसा खर्चा किया है, तब जाकर के इस तरह का पीडीएफ बना है, ठीक है। ये पीडीएफ सबको उपलब्ध नहीं होता है और एग्जाम आपके सर पर है, इसलिए मैं इससे वीडियोज़ आपको बना रहा हूँ, ठीक है। तो भैया जो पेड करके लेना चाहते हैं वो संपर्क कर लेंगे, और जो भैया इनको नहीं लेना है ना, कोई जोर ज़बरदस्ती नहीं है, आप जो है क्या कर सकते हो, इसको नोट कर सकते हो, ठीक है। आप उसको नोट कर लो, बहुत अच्छा है। चलिए क्वेश्चन नंबर 3 पे आते हैं। क्वेश्चन नंबर 3 में आपसे कहा जा रहा है कि मूर्ति बनाने का काम किसे सौंपा गया था? तो ड्राइंग मास्टर को। किसको सौंपा गया था? ड्राइंग मास्टर को सौंपा गया था। क्वेश्चन नंबर 4 पे आई। क्वेश्चन नंबर 4 में आपसे कहा जा रहा है कि पान वाले ने मुंह में क्या ठूस रखा था? तो भैया पान वाला था तो पानी ठूस के रखेगा, ठीक है। आइए क्वेश्चन नंबर 5 पे। क्वेश्चन नंबर 5 में कहा जा रहा है कि नेताजी की मूर्ति पर चश्मा कौन बदलता था? तो कैप्टन। जो कैप्टन था ना, वही चश्मा बार बार क्या करता था? बदल देता था। नेताजी का चश्मा पाठ का लेखक कौन है? तो स्वयं प्रकाश। कौन है? स्वयं प्रकाश है। क्वेश्चन नंबर आते हैं 7 पे। क्वेश्चन नंबर 7 में आपसे कहा जा रहा है कि नेताजी का चश्मा पाठ के आधार पर बताएं कि हलदार साहब किसे देखकर आश्चर्यचकित हो गए थे? तो कैप्टन चश्मे वाले को देखकर क्या हो गए थे? आश्चर्यचकित हो गए थे। क्वेश्चन नंबर 8 पे आई। क्वेश्चन नंबर 8 में कहा रहा है नेताजी का चश्मा पाठ के आधार पर बताएं कि कैप्टन देखने में कैसा था? तो बेहद बूढ़ा, लंगड़ा और मरियल सा, ठीक है, ये इसको याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर आते हैं 9 पे। क्वेश्चन नंबर 9 में कह रहा है कि पान वाला किस बारे में बात करने को तैयार नहीं था? तो कैप्टन के बारे में। किस बारे में? कैप्टन के बारे में बात करने को तैयार नहीं था। क्वेश्चन नंबर 10 पे आई। क्वेश्चन नंबर 10 में आपसे कहा जा रहा है कि हलदार साहब के मन में कौतुक और प्रफुल्लता के भाव क्यों उठते थे? तो बदल बदलते चश्मे को देखकर। क्या? बदलते चश्मे को देखकर। क्वेश्चन नंबर 11 पे आई। क्वेश्चन नंबर 11 में कह रहा है नेताजी की मूर्ति पर चश्मा लगाने का कार्य कौन करता था? तो कैप्टन करता था, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 12 पे आइए। कैप्टन को क्या अच्छा नहीं लगता था? नेताजी का बिना चश्मे वाली मूर्ति को देखना। तो नेताजी का जो बिना चश्मे वाली मूर्ति थी उसको देखना कैप्टन को क्या लगता था? अच्छा नहीं लगता था।
कह रहा है कि क्या देखकर हलदार साहब के चेहरे पर कौतुक भरी मुस्कान फैल गई? पत्थर की मूर्ति पर असली चश्मा देखकर। क्या? पत्थर की मूर्ति पर असली चश्मा को देखकर। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन पे आइए, कह रहा है कि कैप्टन के प्रति पान वाले के मन में कैसी भावना थी? तो उपेक्षा की भावना थी। क्या थी? उपेक्षा की भावना थी, इसको याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन पे ये कह रहा है कि चश्मे वाले को लोग किस नाम से जानते थे? तो कैप्टन के नाम से जानते थे, ठीक है। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन पे आइए, कह रहा है कि नेताजी का चश्मा पाठ में पान वाला किस तरह का व्यक्ति था? तो ये जो एक मोटा सा हंसमुख और खुशमिजाज व्यक्ति था। क्या था? खुशमिजाज व्यक्ति था। हालदार साहब क्यों कस्बे से गुजरते थे? तो कंपनी के काम के सिलसिले में। किस सिलसिले में? कंपनी के काम के सिलसिले में। क्वेश्चन नंबर एटीन है हमारा कि नेताजी चश्मा पाठ में कैप्टन कौन है? तो एक चश्मे वाला है। एक चश्मे वाले को क्या कहा जाता है? कैप्टन कहा जाता है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर नाइनटीन पे ये कह रहा है कि नेताजी का चश्मा पाठ में पान वाला उदास क्यों हो गया? कैप्टन की मृत्यु के कारण। जब कैप्टन मर गया तो वो उदास हो गया। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी पे आइए। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी में कह रहा है नेताजी का चश्मा किस प्रकार का पाठ है? तो ये एक कहानी है। क्या है? ये एक कहानी है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन पे आइए, कह रहा है नेताजी का चश्मा पाठ में देशभक्त किसे कहा गया है? तो कैप्टन चश्मे वाले को। किसको कहा गया है? कैप्टन चश्मे वाले को। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू में आइए, कह रहा है मूर्ति को देखकर हलदार साहब के मन में कैसी भाव उठे? तो कौतुक और प्रफुल्लता के भाव उठ गए थे, ठीक है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री पे आइए, कह रहा है कंपनी के काम के सिलसिले में हर पंद्रहवें दिन कस्बे से कौन गुजरता है? तो हलदार साहब। कौन गुजरता है? हलदार साहब। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर पे आइए, कस्बे के चौराहे पर किसकी मूर्ति लगी हुई थी? तो सुभाष चंद्र बोस की, ठीक है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव पे ये कह रहा है बच्चों द्वारा मूर्ति पर कैसा चश्मा लगाया गया था? तो सरकंडे का। किसका चश्मा लगाया गया? सरकंडे का चश्मा लगाया गया। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स पे आइए। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स में कहा जा रहा है कि हलदार साहब दुखी क्यों थे? तो कैप्टन की मृत्यु से। कैप्टन की मृत्यु से। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन, नेताजी का चश्मा नामक कहानी में देशभक्तों का अनादर करने वाला पात्र कौन है? तो पान वाला। पान वाला क्या करता है? देशभक्त का क्या करता था? अनादर करता था। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट पे आइए, कह रहा है वो लंगड़ा क्या जाएगा फौज में, पागल है पागल है, ये शब्द किसने कहा था? तो पान वाले ने कहा था, ठीक है। क्वेश्चन नंबर आता है ट्वेंटी नाइन पे, कह रहा है कि ड्राइंग मास्टर का क्या नाम था? तो मोतीलाल। क्या नाम था उसका? मोतीलाल। क्वेश्चन नंबर थर्टी पे आइए, कह रहा है मूर्ति की ऊंचाई कितनी थी? तो दो फुट। बाल गोविंद भगत कैसे कद के थे? तो मंझले कद के थे। कैसे कद के थे? मंझले कद के थे। बाल गोविंद भगत की उम्र कितनी थी? लगभग साठ के ऊपर थी, ठीक है। बाल गोविंद भगत की टोपी कैसी थी? कबीर पंथी जैसी। कैसी थी? नेक्स्ट हमारा थर्टी फोर नंबर देखिए, बाल गोविंद भगत गले में कैसी माला बांधे रहते थे? तो तुलसी की जड़ों की एक बेडौल माला, ठीक है। क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव में कहा जा रहा है कि बाल गोविंद भगत किनको साहब मानते थे? तो कबीर दास को। किनको मानते थे? कबीर दास को। क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स पे आइए। थर्टी सिक्स में कहा जा रहा है कि परिवार रखते हुए भी बाल गोविंद भगत क्या थे? एक साधु थे। तो बाल गोविंद भगत का व्यवहार कैसा था? खरा और सच्चा था, साधु वैरागियों जैसा था और झगड़ा नहीं करने वाले थे, ठीक है। क्वेश्चन नंबर आता है थर्टी एट पे कहा जा रहा है कि अपनी फसल को बाल गोविंद चार कोस दूर कहाँ ले जाते थे? तो कबीर पंथी मठ में।
बाल गोविंद भगत पाठ का लेखक कौन है? रामवृक्ष बेनीपुरी, याद रखिएगा ये इंपॉर्टेंट है। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन पे आइए, कह रहा है कि बाल गोविंद भगत कौन थे? तो एक साधु थे, इसको आप लोग को याद रखना है। क्वेश्चन नंबर आते हैं फोर्टी वन पे, भगत के संगीत के जादू का प्रभाव किस प्रकार किस किस पर पड़ता है? तो किसानों पे, आसपास खेलते बच्चों पर और मेड़ पर खड़ी औरतों पर, ठीक है, इसको याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर आते हैं फोर्टी टू पे, कह रहा है बाल गोविंद भगत अपने बेटे से अधिक प्यार इसलिए करते थे क्योंकि वह सुस्त था और कम बुद्धि वाला था, ठीक है। क्वेश्चन नंबर फोर्टी थ्री पे आते हैं, बाल गोविंद भगत ने पतहू से बेटे की मृत शरीर को मुखअग्नि इसलिए दिलवाई क्योंकि सामाजिक रूढ़ियों को तोड़ना चाहते थे। वो सामाजिक जो समाज में जो कुप्रथा थी उसको तोड़ना चाहते थे। क्वेश्चन नंबर फोर्टी फोर है हमारा कि भगत गृहस्थ होते हुए भी वस्तुतः क्या थे? एक साधु थे, ठीक है। फोर्टी फाइव में ये फोर्टी फाइव में कहा था बाल गोविंद भगत के गीतों में कौन सा भाव व्यक्त होता था? तो ईश्वर की भक्ति का भाव, ठीक है। क्वेश्चन नंबर फोर्टी सिक्स पे ये कह रहा है कि खेतों में बच्चे क्या कर रहे थे? तो बच्चे उछल रहे थे। क्वेश्चन नंबर फोर्टी सेवन पे आइए। क्वेश्चन नंबर फोर्टी सेवन में कह रहा है पतहों के भाई को भगत जी ने क्या आदेश दिया? पतहों की दूसरी शादी कराने का, ठीक है। फोर्टी एट में कह रहा है बाल गोविंद भगत के कितने बच्चे थे? तो एक लौता एक बेटा था, ठीक है। Forty nine, question number forty nine में कह रहा है बाल गोविंद भगत पाठ के आधार पर बताएं कि शर्म बिंदु का क्या अर्थ है? तो पसीना। क्वेश्चन नंबर फिफ्टी पे आ जाते हैं। फिफ्टी में कह रहा है कि तेरी गठरी में लगा चोर मुसाफिर जाग रहा पंक्ति में किस कहानी से ली गई है? तो बाल गोविंद भगत से। तो पचास सवाल हम लोगों ने आपको रिवीजन करा दिया बिल्कुल फास्ट आठ मिनट के अंदर। तो उम्मीद करते हैं कि आप लोगों को पसंद आया होगा। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। जितना ज़्यादा आप लाइक करेंगे, जितना ज़्यादा कमेंट करेंगे और जितना ज़्यादा शेयर करेंगे, आपके लिए पार्ट टू भी उतना जल्दी लाया जाएगा। मिलते हैं हम लोग अपने अगले वीडियो में। Thank you.